hello friends, मैं हूं नेहा और Tasty Food With Neha में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज स्पेशल रिक्वेस्ट पे मैंने घर पे banana Fish curry बनाई है, जिसकी रेसिपी आज मैं आप लोगों के साथ share करने वाली हूं। इसे बहुत ही इजी तरीके से बनाया है, चलिए इसे शुरू करते हैं बनाना। पहले करी बनाएंगे तो इसके लिए एक पैन में दो टेबलस्पून सरसों का तेल लेंगे और थोड़े से सरसों के दाने उसमें डाल देंगे तड़के के लिए। इसके बाद एक बड़ा चम्मच लहसुन का पेस्ट डालेंगे और दो बड़ा चम्मच सरसों का पेस्ट डालेंगे। इसके बाद इन्हें हम भून लेंगे अच्छे से। अब जब ये भून जाए तो इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, एक चुटकी जितना हल्दी पाउडर डालेंगे। इन सबको भी अच्छे से भून लेंगे। जब ये भून जाए तो थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे ताकि जो मसाला है वो अच्छे से पक जाए। इसके बाद हम इसमें डालेंगे दो मीडियम साइज के टमाटर की प्यूरी और इसे भी डाल करके अच्छे से हमें भून लेना है। जब ये भून जाए तो आधा चम्मच जितना नमक डालेंगे, आप अपने स्वाद के अनुसार डाल लें। इसके बाद थोड़ा पानी और डालेंगे। जब अच्छे से सब मिक्स हो जाए तो फिर इसमें थोड़ा सा पानी और डालेंगे। जब अच्छा उबाल आ जाए तो हमारा करी तैयार है। अब एक साइड पर हम क्या करेंगे, ये देखिए ये हमने लिया है बनाना। अब इसे पहले हम तोड़ लेंगे। सबको तोड़ने के बाद एक बार अच्छे से पानी से इसे हमें वॉश कर लेना है। अब ये देखिए धोने के बाद ऊपर की ये जो डंठल है इन्हें काट के पहले अलग निकालेंगे और इसके बाद जो इनके छिलके हैं इन्हें चाकू की मदद से काट करके हमें निकाल देना है। बस ध्यान ये रखिएगा कि हाथों में पहले आप सरसों का तेल लगा लीजिएगा, वरना जो इसकी चिपचिपाहट है वो आपके हाथों में लग जाएंगी। अब क्योंकि हम fish curry बना रहे हैं, banana Fish curry, तो मैंने बनाना को थोड़ा फिश का शेप दे दिया है। आप ऐसे भी बना सकते हैं। तो मैं फिश का शेप देने के लिए ये देखिए बीच से थोड़ा सा इसे कट कर दे रही हूँ। जैसा फिश होता है बिल्कुल उसी डिजाइन में मैं इसे बना रही हूँ। आप भी चाहें तो इस तरह से बना सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, अब इसके बाद एक कटोरे में इसे ले लेंगे और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे इसमें, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, लहसुन का पेस्ट डालेंगे एक चम्मच, एक चम्मच सरसों का पेस्ट डालेंगे।
इसके बाद इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। लेकिन अब इसमें हम एक बड़ा चम्मच मैदा भी डालेंगे, क्योंकि मैदा डालने से जो आ, हमने बनाना में मसाला लगाया है वो जब हम तेल में डालेंगे तो नहीं निकलेगा, इस वजह से हमने इसमें मैदा डाला है। अब इधर कढ़ाई में हमने तेल गरम कर लिया है। अब एक एक करके हम सारा ये देखिए बनाना को तेल में डाल देंगे और अच्छे से इन्हें फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए ये फ्राई हो चुके हैं। अब हमने वापस से जो करी बनाई थी उन्हें एक उबाल आने के लिए रख दिया है। उबाल जब आ गया तो इसमें हम सारे जो केले के को हमने तल कर रखा था उसे हम डाल देंगे और पाँच मिनट तक हम इसे इसी तरह पकाएँगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जो हमारा banana Fish curry है वो बन करके तैयार हो चुका है। तो फ्रेंड्स, आप भी इसे अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you.